अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और आज के इस लेक्चर में हम Continuity का कॉन्सेप्ट सीखेंगे। इससे पहले हम लिमिट ऑफ अ फंक्शन को डिस्कस कर चुके हैं। अब लिमिट को यूज़ करते हुए फंक्शन की Continuity, Continuity दो तरह की होती है। पहले हम शुरू करते हैं continuity at a single point से और उसके बाद फिर हम उस आइडिया को एक्सटेंड करेंगे टू अ सेट। ठीक है, सिंगल पॉइंट पे Continuity चेक कैसे की जाती है और किसी एक सेट पर, किसी एक डोमेन के अंदर Continuity कैसे चेक की जा सकती है। और इसके लिए हम exercise 2.5 के पहले 10 क्वेश्चन सोल्व करने वाले हैं। तो पहले ज़रा एक नज़र इसकी डेफिनेशन पे, देन हम फिर उसके क्वेश्चंस करेंगे। लेट्स से हमारे पास कोई एक फंक्शन है जिसको हम एफ ऑफ एक्स कह रहे हैं, वो किसी एक पॉइंट सी पर तब कंटिन्यूस होगा जब ये तीन कंडीशंस मीट करेंगी, जब ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई करेंगी। सबसे पहली कंडीशन कि जिस पॉइंट पर आप Continuity देख रहे हैं उस पर फंक्शन डिफाइन होना चाहिए, फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट करनी चाहिए, इन अदर वर्ड्स वो फंक्शन की डोमेन में होना चाहिए। ठीक है, सेकंड पॉइंट ये है कि उस पॉइंट पर फंक्शन की लिमिट भी एग्जिस्ट करनी चाहिए। और ये चीज़ हम देख चुके हैं कि किसी भी फंक्शन की लिमिट किसी एक पॉइंट पर तब एग्जिस्ट करती है जब उस पॉइंट पर उसकी लेफ़्ट और राइट लिमिट दोनों एग्जिस्ट भी करें और दोनों सेम भी हों। तो सेकंड पॉइंट फर्दर इसमें दो पॉइंट्स कह सकते हैं, उस पॉइंट पर फंक्शन की राइट लिमिट और लेफ़्ट लिमिट दोनों सेम होंगी तब लिमिट एग्जिस्ट करेगी। ठीक है, ओके। इसी तरह थर्ड पॉइंट ये कहता है कि आपके पास लिमिट तो एग्जिस्ट करे और उसकी फंक्शन की वैल्यू भी एग्जिस्ट करे, बट दोनों इक्वल भी हों। अगर दोनों इक्वल होंगी तो फंक्शन उस पॉइंट पर कंटिन्यूस होगा। ठीक है, तो हम आज के क्वेश्चंस में क्या करने वाले हैं, कुछ क्वेश्चन में जैसे 1 से 4 तक जो सवाल है उनमें तो हमने Continuity ग्राफ से देखनी है, उसके बाद हमारे पास फंक्शन भी गिवन होगा, तब हम ये तीन कंडीशंस उस पर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ग्राफ की मदद से Continuity देखना कोई मुश्किल काम नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। आपने क्या करना है, आपने ये देख लेना है कि ग्राफ में कोई ऐसा पॉइंट तो नहीं है जहाँ पर आपको पेंसिल उठानी पड़ रही है ग्राफ ड्रा करते वक्त। अगर ऐसा पॉइंट मिल जाता है तो दैट मीन्स उस पॉइंट पर फंक्शन आपका डिसकॉन्टिन्यूस है। एक वर्ड होता है कंटिन्यूस, इसका अपोजिट है डिसकॉन्टिन्यूस। ठीक है, जैसे देखें ना क्वेश्चन नंबर बेसिकली इसने 1 से 4 में हमने कहा हुआ है कि आपने बताना है कि जो फंक्शन के ग्राफ गिवन है क्या ये कंटिन्यूस है माइनस वन से थ्री तक। अब देखें उसने हमें पूरा सेट दे दिया, उसने कहा कि आपने एक सिंगल पॉइंट नहीं देखना बल्कि माइनस वन से थ्री तक ये एक सेट है, एक इंटरवल है, इसके अंदर देखना है। इसका तरीकाकार ये है कि अगर इस इंटरवल के अंदर पाए जाने वाले हर पॉइंट पर फंक्शन कंटिन्यूस है तो पूरे इंटरवल पर कंटिन्यूस होगा। ठीक है, किसी भी सेट पर फंक्शन तब कंटिन्यूस होता है जब उस सेट के अंदर हमें कोई ऐसा पॉइंट ना मिले जहाँ पर डिसकंटिन्यूस हो जाए। ठीक है, तो देख लें ये बिल्कुल सिंपल है। आप चलें हम इसी के ऊपर ड्रा करने लग जाते हैं जी। ये देखिए, ये मैं ग्राफ ड्रा कर रहा हूँ। ओके, ओके, करते जाएं जी। अब देखें ये एक टू पॉइंट हमें ऐसा मिला जहाँ पर एक होल आ रहा है, इसका मतलब है टू पर फंक्शन डिफाइन नहीं है, तो इस वजह से टू पर हमें पेंसिल उठानी पड़ी, देन आगे से शुरू करना पड़ा। दैट मीन्स आपका फंक्शन जो है वो पॉइंट टू पर डिसकॉन्टिन्यूस है, ठीक है। ये जो आपको एक होल नज़र आ रहा है ना, इसका मतलब है कि एग्जैक्टली टू पर फंक्शन डिफाइन नहीं है, जबकि इसके लेफ्ट और राइट पर अगरचे डिफाइन है वो। तो ये फंक्शन की Continuity की सेकंड कंडीशन, बल्कि फर्स्ट कंडीशन ही, sorry, f of c exist वाली ये मीट नहीं कर रहा, ठीक है। इस वजह से आपका जो क्वेश्चन नंबर वन है ये x is equal to two पर डिसकॉन्टिन्यूस है। क्या वजह है, हम रीज़न भी आगे लिख देते हैं। दिस इज़ डिसकॉन्टिन्यूस क्योंकि f of two does not exist, या आप यूँ कह सकते हैं function is not defined at x is equal to two, ठीक है, डज नॉट एग्जिस्ट। टू पर फंक्शन की वैल्यू ही एग्जिस्ट नहीं कर रही, ठीक है, दैट्स द रीज़न कि वो टू पर डिसकॉन्टिन्यूस है। हम बाकी सारे पॉइंट पर कॉन्टीन्यूस है, तो फंक्शन कॉन्टीन्यूस है माइनस वन से टू तक ओपन इंटरवल, माइनस वन से टू तक यूनियन अगेन टू पे ओपन इंटरवल, चूँकि टू पॉइंट इंक्लूड हमने नहीं करना, थ्री तक, ठीक है। तो बाकी सब पॉइंट पर फंक्शन जो आपका है वो कंटिन्यूस है, ठीक है। ओके, सो नेक्स्ट आ जाएं हमारे क्वेश्चन नंबर टू पे। टू पे देखिए वंस अगेन आप अगर यहाँ से ड्रा करना शुरू करें माइनस वन से तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप एक ही मरतबा ड्रा कर सकते हैं इस पॉइंट पर भी, और चलते हैं चलते हैं, बस थ्री पे आगे प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि थ्री पर फंक्शन की वैल्यू के लिए आपको थोड़ा जंप करना पड़ेगा, जंप करके ये कुछ ऊपर डिफाइन है कुछ यहाँ पे, ठीक है। तो इस वजह से ये भी फंक्शन आपका पूरे इंटरवल के अंदर कंटिन्यूस है except x is equal to three. क्या वजह है? क्योंकि थ्री पर इस मरतबा फंक्शन की वैल्यू याद रहे डिफाइन है, थ्री पर क्या है, फंक्शन की वैल्यू डिफाइन है, विच इज़ यानी एफ ऑफ थ्री क्या है, ये वन और टू के इन बिटवीन, मतलब यहाँ पर लाई कर रही है, जिसको हम लेके चलते हैं कि लेट से ये वन पॉइंट फाइव है, ठीक है। अगरचे इसकी फंक्शन की वैल्यू डिफाइन है बट इसमें आपकी थर्ड कंडीशन मीट नहीं कर रही। अब देखें ना इस पॉइंट पर थ्री पर, सॉरी थ्री पर आप फंक्शन की लेफ़्ट लिमिट देखेंगे, राइट तो देखेंगे ही नहीं क्योंकि राइट साइड पर फंक्शन उसने हमें खुद ही नहीं डिफाइन किया हुआ, ठीक है ना। तो इसकी लेफ़्ट लिमिट क्या बनती है फंक्शन की, x is equal to three पर थ्री का माइनस एफ, सॉरी एफ नहीं है ये जी है, यहाँ पर भी सॉरी जी लिखना था, तो g of x is equal to ये जनाब आपके पास बनती है, जैसे जैसे आप थ्री को अप्रोच करते हैं आपका फंक्शन जो है वो इस वैल्यू को अप्रोच कर रहा है, and this is by the way one. ठीक है, तो देखा आपने इसकी लेफ्ट लिमिट वन आ गई जबकि फंक्शन की वैल्यू वन पॉइंट फाइव है और दोनों इक्वल नहीं है। दैट्स द रीज़न कि फंक्शन आपका थ्री पर डिसकॉन्टिन्यूस है। ठीक है, थर्ड कंडीशन ये मीट नहीं कर रहा। अच्छा, इस पे आ जाए क्वेश्चन नंबर थ्री पे, तो इस पे ऑब्जर्व कीजिए ज़रा। माइनस वन से अगर आप स्टार्ट होते हैं फंक्शन प्लॉट करना, चलते हैं इसी तरीके से आप थ्री तक पहुंच जाएंगे, कोई भी ऐसा दरमियान में पॉइंट हमें नहीं मिला, ना ही बाउंड्री पॉइंट्स पे जहां पर आपको पेंसिल उठानी पड़े फंक्शन ड्रा करते वक्त। ठीक है, आपने एक ही मरतबा में फंक्शन पूरा अपलोड कर सकते हैं इस इंटरवल के अंदर। तो दैट मीन्स आपका ये फंक्शन माइनस वन से लेकर थ्री तक कॉन्टीन्यूस है। ठीक है, simply continuous on minus one to three, reason आपको मैं बता दी है। तो ये हम ग्राफ की मदद से देख रहे हैं कैसे कंटिन्यूटी चेक की जा सकती है। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाएं, जिसमें हमारे पास एक पीस वाइज फंक्शन का ग्राफ गिवन है, चूँकि दो पीसीज हैं आपको नज़र आ रहे हैं। ठीक है, तो इसमें अब हम अगर देखा जाए तो माइनस वन से स्टार्ट हो जाएँ तो आप चलते जाएँ जी, यहाँ पर आके आपको ब्रेक लगेगी, फिर आपको जंप करना पड़ेगा, नीचे से शुरू करेंगे फिर आगे जाएंगे। तो ये जो पॉइंट वन है ना, I mean x is equal to one, इस पर फंक्शन की कंटिन्यूटी जो है ना वो आप नहीं कह सकते फंक्शन इज़ कॉन्टीन्यूस। क्यों? क्योंकि आपको जंप करना पड़ रहा है। डेफिनेशन की मदद से देखेंगे तब भी आप नहीं कर सकते। क्या वजह है? अगरचे फंक्शन की वैल्यू वन पर एग्जिस्ट करती है और वो ये वाली वैल्यू है, this is f of one which is zero basically. अब इसकी फंक्शन की वन पर लेफ्ट लिमिट क्या है? इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि देखें ना, इसकी अगर आप लेफ्ट लिमिट फाइंड करें अपने फंक्शन, सॉरी अगेन मैं एफ लिख रहा हूँ, आपको ये चीज़ केयरफुल रहना है, this is not f, this is k of x. ठीक है, सो के ऑफ एक्स की लिमिट वन के लेफ़्ट पे, जब आप वन को लेफ़्ट साइड से अप्रोच करेंगे तो आपने देखा फंक्शन ऊपर है, तो ये कोई अप्रोक्सीमेटली शायद वन पॉइंट फाइव होगी। ठीक है, वन की लेफ़्ट लिमिट जो आ रही है इस फंक्शन की वन पे, दैट इज़ वन पॉइंट फाइव। इसी तरह अगर आप इसकी राइट लिमिट देखना चाहते हैं, एक्स का अप्रोच करेंगे वन राइट साइड से, तो ये किसके इक्वल आ रही है जी? ओके, तो वन की राइट साइड से अप्रोच करेंगे तो ये वाला, ये वाले फंक्शन यूज़ होगा और ये अल्टीमेटली ज़ीरो की तरफ जा रहा है। ठीक है, तो इसकी चूँकि लेफ़्ट और राइट लिमिट ही आपकी इक्वल नहीं है, तो दैट मीन्स इसकी एक्चुअल लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती।
ठीक है, अगर एग्जिस्ट नहीं करती तो वो फिर फंक्शन की वैल्यू को इक्वल कैसे हो सकती है? तो दिस इज़ द रीज़न कि आपका फंक्शन वन पर डिसकॉन्टीन्यूस है। ठीक है, ये पहले चार सवाल थे, फाइव से लेकर टेन तक हमारे पास ये एक फंक्शन का ग्राफ गिवन है which is a piece wise function, साथ ही में इसका ग्राफ भी गिवन है और आपको ये कुछ पॉइंट्स मेंशन है फाइव से टेन तक, इनके बारे में बताना है। तो इसमें आप ग्राफ की मदद भी ले सकते हैं, यहाँ से फंक्शंस की हेल्प भी ले सकते हैं, जैसे आपको आसानी लगे। ठीक है, तो let's start from question number five. Five में ये गिवन है, सबसे पहले आपने बताना है क्या माइनस वन पर फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट करती है ए पार्ट में। तो इसका है ये जी ए पार्ट। अच्छा, इसको एक मिनट एक मिनट दीजिए, मैं ज़रा इसको ऊपर शिफ्ट कर दूँ। ओके, तो अब बताइए ज़रा क्या फंक्शन की वैल्यू माइनस वन पर एग्जिस्ट कर रही है? माइनस वन पॉइंट एक्चुअली कहाँ पर लाई कर रहा है ग्राफ में? दिस वन, ऐसे ही है ना? तो यस एग्जिस्ट करती है एंड दिस इज़ ज़ीरो। ना सिर्फ एग्जिस्ट करती है बल्कि इसकी वैल्यू क्या है? ज़ीरो है। वैसे इनका आंसर आपने येस नो में देना है, बताने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चले हम बता देते हैं। ज़ीरो, आगे आपने येस लिख देना है। अच्छा जी, बी पार्ट पे आ जाएं। वो कह रहा है क्या वन पर, ये सॉरी माइनस वन पर इसकी राइट लिमिट एग्जिस्ट करती है? राइट लिमिट यानी आप माइनस वन को जब राइट साइड से अप्रोच करेंगे तो आप देख रहे हैं ये फंक्शन है, जैसे जैसे आप वन के करीब जा रहे हैं फंक्शन आपका ज़ीरो के करीब जा रहा है। ठीक है, यस, तो इसका आंसर भी हमारे पास क्या है जी, बिल्कुल ऐसे ही है, फंक्शन की राइट लिमिट माइनस वन पर एग्जिस्ट कर रही है। और क्या नेक्स्ट सी पार्ट में पूछ रहा है क्या राइट लिमिट और फंक्शन की वैल्यू इक्वल है? तो अभी हमने देखा इसकी फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो आ रही है जबकि लिमिट का आंसर भी ज़ीरो आ रहा है, तो यस वंस अगेन बिल्कुल जी इक्वल है। ठीक है, माइनस वन पर राइट लिमिट भी ज़ीरो आ रही है, फंक्शन की वैल्यू भी ज़ीरो आ रही है। अच्छा, इसी तरह लास्ट पार्ट में क्या फंक्शन कंटिन्यूस है? बिल्कुल कंटिन्यूस है क्योंकि तीनों कंडीशंस मीट कर रहे हैं, फंक्शन की वैल्यू भी एग्जिस्ट कर रही है, लिमिट भी एग्जिस्ट कर रही है और दोनों इक्वल भी हैं, तो बिल्कुल जनाब बिल्कुल कंटिन्यूस भी है माइनस वन पर ये। ठीक है, तो इसी तरीके से बाकी के हम चार क्वेश्चन पांच क्वेश्चन सोल्व करने वाले हैं। अच्छा, सिक्स में वो सेम काम कर रहा है वन के लिए, पहले किसके लिए था? माइनस वन के लिए था, प्लस वन के लिए। तो सबसे पहले यानी चले हम पार्ट वन से स्टार्ट करते हैं। एक मिनट ज़रा मैं पहले लिख लूँ यहाँ पर B part, then we have C, then D.
अच्छा, सबसे पहले पार्ट में वो पूछ रहा है कि क्या फंक्शन की वैल्यू वन पे एग्जिस्ट कर रही है, देख लेते हैं। दिस इज़ पॉइंट वन, इस पर देखें, यस ये पॉइंट है। और ये अगर आप ऑब्जर्व करें ना तो this is x is equal to y is equal to one basically, ठीक है ना। वन पर ये उसने वैसे भी दिया हुआ है वन कोमा वन, तो वन पर ये वन वैल्यू दे रहा है, बिल्कुल एग्जिस्ट कर रही है। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर आपका आएगा यस। और आगे आप लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं f of one equal to one है। ओके, नेक्स्ट बी पार्ट में आ जाएं। बी पार्ट में कह रहा है क्या लिमिट एग्जिस्ट करती है, तो लिमिट तब एग्जिस्ट करती है जब उसकी लेफ़्ट और राइट लिमिट दोनों सेम हो, ठीक है। लिमिट तब एग्जिस्ट करेगी जब लेफ़्ट और राइट लिमिट दोनों इक्वल हों। तो आप देख लें वन को आप अप्रोच करें लेफ़्ट से या राइट से, तो अल्टीमेटली दोनों तरफ से, ये देखें ये लेफ़्ट से और ये राइट से ग्राफ आपका जा रहा है टू की तरफ, ठीक है। ये चीज़ें हम डिटेल में सीख चुके हुए हैं, इस वजह से मैं इस पर कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा। आप देख सकते हैं वन को लेफ़्ट से जा रहे हैं या राइट से जा रहे हैं, तो वन की लेफ़्ट पे भी और राइट पे भी अल्टीमेटली टू की तरफ जा रहा है आपका ग्राफ, ठीक है। तो आप मेंशन कर सकते हैं जी बिल्कुल करती है एग्जिस्ट, और ये इक्वल है f of x is equal to two, ठीक है। इसका आंसर भी येस में है। अच्छा, सी पार्ट में कह रहा है क्या इक्वल है दोनों, फंक्शन की वैल्यू जो आपने फाइंड की है और लिमिट, नहीं जी नहीं, इक्वल नहीं है, चूँकि वो फंक्शन की वैल्यू वन आ रही थी और ये टू आ रही है, नॉट इक्वल। और लास्ट पार्ट में क्या फंक्शन कंटिन्यूस है, बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि तीसरी कंडीशन मीट नहीं कर रही, आपके फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट तो कर रही है अगरचे, लिमिट भी एग्जिस्ट कर रही है, बट आपकी दोनों सेम नहीं है, तो डिसकंटिन्यूस है जी, कंटिन्यूस नहीं है, ठीक है। आप वन पे देखें ना, ग्राफ भी प्लॉट करना चाहें तो यहाँ से तो ठीक चल रहा है काम, जैसे ही वन आता है आपको जंप करना पड़ेगा, जंप करके नीचे, जैसे ही वन क्रॉस करते हैं फिर ऊपर, तो इस जंप की वजह से ये डिस डिसकंटिन्यूस है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाएं जी। इसमें उसने टू के बारे में पूछा गया है, टू पे क्या फंक्शन डिफाइन है और देन फंक्शन क्या कंटिन्यूस है। लेट्स चेक इट। ओके, इसके दो पार्ट्स ही हैं सेवन के। तो फर्स्ट पार्ट में अगर आप देखें तो फंक्शन डिफाइन पूछना चाह रहा है, आप वो कह रहा है जी look at a definition of f, graph की मदद से भी देखा जा सकता है एक होल नज़र आ रहा है, इसका मतलब है फंक्शन डिफाइन नहीं है। अच्छा, डेफिनेशन पे चले जाएं ज़रा वापस ऊपर, तो यस आप ये देख रहे हैं फंक्शन जो आपका है ना minus two x plus four define है वन से टू तक, और ये टू पर स्ट्रिक्ट इनक्वालिटी है, मतलब टू के लिए नहीं है। और नेक्स्ट फंक्शन जो आपका डिफाइन है ज़ीरो, ये टू से थ्री तक है, वंस अगेन टू पे स्ट्रिक्ट इनक्वालिटी नहीं है। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि टू पर फंक्शन डिफाइन नहीं है, ठीक है। तो पहले पार्ट का आंसर जो है वो नो है, क्योंकि आपका फंक्शन डिफाइन नहीं है टू पे।
क्या फंक्शन कॉन्टीन्यूस है? आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि फंक्शन डिफाइन नहीं है तो ये किसी सूरत भी कॉन्टीन्यूस नहीं हो सकता। अगरचे इसकी लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, आप इसकी लिमिट फाइंड करेंगे ना टू पे, तो टू पे इसकी लेफ्ट लिमिट भी ज़ीरो आएगी, राइट लिमिट भी ज़ीरो आ रही है। यहाँ से ही पता चल रहा है जैसे जैसे आप टू को अप्रोच करते हैं फंक्शन आपका ज़ीरो का अप्रोच कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि इसकी लिमिट, इसकी वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती टू पे, फंक्शन ही डिफाइन नहीं है, तो इस वजह से हम इसको कंटिन्यूस नहीं कह सकते। ठीक है, this is the seven question. Next eight पे आ जाएं। वो कह रहा है कि पूरे ग्राफ में बताइए किन किन पॉइंट्स पर आपका फंक्शन कॉन्टीन्यूस है, किन किन पॉइंट्स पर आपका फंक्शन कॉन्टीन्यूस है। तो this is about continuity on a set. ठीक है, तो ये बताना बिल्कुल मुश्किल नहीं है, आप देखें यहाँ से शुरू हो जाएं। सबसे पहले तो वो पॉइंट्स जो ऑब्वियस हैं, कौन से, माइनस वन से स्टार्ट होइए, चलते जाएं जी ज़ीरो तक। ज़ीरो के अलावा ये ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पर ये स्मूथ ग्राफ है, कोई जंप नहीं आ रहा, कोई होल नहीं आ रहा। ठीक है, तो आप ये लिख सकते हैं कि माइनस वन से स्टार्ट होकर ज़ीरो तक, ज़ीरो पे ओपन इंटरवल, क्योंकि ज़ीरो पे जंप आ गया। ठीक है, ज़ीरो पे फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस है क्योंकि जंप आ गया। उसके बाद ज़ीरो से स्टार्ट हो जाएं वन तक। वन पर अभी हमने ऊपर कहा था किसी क्वेश्चन में कि वन पर फंक्शन कॉन्टीन्यूस नहीं है क्योंकि वंस अगेन जंप आ गया। ठीक है ना, फंक्शन की वैल्यू और है, लिमिट कुछ और है, तो इसका यूनियन लीजिए। वंस अगेन ज़ीरो पे ओपन इंटरवल, क्योंकि ज़ीरो को हमने एक्सक्लूड करना है, ज़ीरो से लेकर वन तक। वन पर वंस अगेन ओपन इंटरवल, क्योंकि वन पर भी कॉन्टीन्यूस नहीं है। उसके बाद फिर वन से स्टार्ट हो जाइए, चलते जाएं जी टू पर आ जाएं, तो वन से टू तक भी फंक्शन डिफाइन है इनके दरमियान वाली वैल्यूज़ पर। टू पर नहीं डिफाइन, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में शायद यही देखा था, यस फंक्शन टू पर कॉन्टीन्यूस नहीं है। ठीक है, तो फिर आगे यूनियन लीजिए टू से लेकर थ्री तक। थ्री पर भी चूंकि फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट नहीं कर रही, इस वजह से थ्री पर भी ये कॉन्टीन्यूस नहीं है, तो two comma three open interval, that's it. तो ये एक ऐसा सेट है जिसके अंदर आपका फंक्शन कॉन्टीन्यूस है। ज़ीरो पर फंक्शन कॉन्टीन्यूस नहीं है, उसके बाद वन पर नहीं है, एंड देन टू पर भी नहीं है और थ्री पर भी नहीं है। थ्री पर चूँकि फंक्शन की वैल्यू ही एग्जिस्ट नहीं करती, टू पर भी फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती। ठीक है, ओके, नेक्स्ट आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, ये इंटरेस्टिंग है। अच्छा, वो कह रहा है कि what value should be assign to f of two to make the extended function continuous at x is equal to two. अच्छा, वो कहना चाह रहा है कि हम x is equal to two पर, x is equal to two पर एफ ऑफ टू को क्या वैल्यू असाइन करें कि आपका फंक्शन कॉन्टीन्यूस हो जाए। ठीक है, तो देखें टू पर हमने देखा था कि इसकी लिमिट क्या है, टू पर फंक्शन की लिमिट क्या आ रही है, limit x approaches to f of x. ये भी हमने ऊपर किसी क्वेश्चन में देखा है, दोबारा देख सकते हैं। This is two by the way.
और एफ ऑफ टू क्या आ रहा था, ये वन आ रहा है, दिस वन। तो अब आप देख लें बिल्कुल सिंपल है, हम इस एफ ऑफ टू को क्या असाइन करें कि ये कंटिन्यूस हो जाए। Of course f of two को अगर हम ये टू असाइन करते हैं, मतलब हम कहते हैं कि एफ ऑफ टू भी टू के इक्वल है, तो टू पर फंक्शन कंटिन्यूस हो सकता है, ठीक है। यानी आप यूँ करें कि इसको ख़त्म करके एफ ऑफ, ओके सॉरी मैं कंफ्यूज कर रहा था, शायद ये वन है, आई थिंक ये वन है, ऑफ कोर्स सॉरी सॉरी ओके, मुझे लगा ये हम वन पर हमने डिस्कस करना है बट वो टू पर है। ओके नो प्रॉब्लम, इसको देख लेते हैं। Okay so this is point two by the way, ठीक है। अच्छा पॉइंट टू पर फंक्शन तो डिफाइन ही नहीं है, लिमिट जबकि डिफाइन है। लिमिट अभी हमने फाइंड की थी x approaches to f of x, this is equal to zero, क्योंकि इसको लेफ़्ट साइड से अप्रोच करें तो भी फंक्शन ज़ीरो की तरफ जा रहा है, राइट से करें तो भी ज़ीरो की तरफ जा रहा है, ठीक है। अगर आप फंक्शन की वैल्यू टू पर ज़ीरो कह देते हैं देन ये फंक्शन कंटिन्यूस होगा, क्योंकि यही दो कंडीशन है ना बेसिकली, तीन कंडीशन है, फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट करनी चाहिए, लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए और दोनों सेम होनी चाहिए। यहाँ पर क्या था, फंक्शन की वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं कर रही थी, लिमिट एग्जिस्ट कर रही थी। तो अगर आप फंक्शन की वैल्यू को भी ज़ीरो असाइन कर दें, यानी आप कुछ इस तरह से इसको फिल कर लें जी, दैट मीन ये ज़ीरो पे टू पे सॉरी डिफाइन है और इसकी वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। अब आप देख लें ग्राफ स्मूथ हो गया, ठीक है। देन इस सूरत में ये कंटिन्यूस हो सकता है जब आप एफ ऑफ टू को इक्वल ज़ीरो रख दें, ठीक है। ओके क्वेश्चन नंबर लास्ट पे आ जाएं, टेन क्वेश्चन पे। अब वो पूछ रहा है वन पर, सेम काम के वन पर आपकी जो to what new value should f of one be change to remove the discontinuity. तो कह रहा है वन पर डिसकंटिन्यूटी को रिमूव करने के लिए आपको एफ ऑफ वन के लिए क्या, एफ ऑफ वन के साथ क्या करना पड़ेगा, ठीक है। याद रहे this is f x is equal to one, इस पर आपका फंक्शन डिफाइन है, वन पर फंक्शन की वैल्यू ये वन आ रही है और इसके साथ में लिमिट भी डिफाइन है वन पर। अगर आप लिमिट लेते हैं, बेशक लेफ़्ट लें या राइट लें, अभी हमने ऊपर एक क्वेश्चन में देखा भी था, दोनों केसेस में आपकी लिमिट जो है वो टू आ रही है, ठीक है। तो अगर आप एफ ऑफ वन को भी वन की बजाय टू कर देना तो फंक्शन आपका कंटिन्यूस हो सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, अगर आप अपने एफ ऑफ वन को वन की बजाय टू असाइन कर दें, चूँकि लिमिट का आंसर टू आ रहा है, तो आपका फंक्शन वन पे कंटिन्यूस हो सकता है। यानी आप इस इस इसको उठा के यहाँ से ऊपर यहाँ पे शिफ्ट कर दें, ठीक है, अब आप देखें ग्राफ प्लॉट करें तो टू पर आपका पेंसिल आपको नहीं उठानी पड़ेगी, दैट्स इट। ठीक हो गया। तो इस सूरत में फंक्शन आपका वन पे कंटिन्यूस हो सकता है। तो this is sometimes called removable discontinuity. Next lecture में बात होगी डिसकंटिन्यूटी और उसकी टाइप्स के बारे में। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आज के लेक्चर से मुतल्लिक कहीं से भी कोई क्वेश्चन क्यूरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच।